Subscribe intellectual indies and press the bell icon and never miss any update Allo दोस्तों, मेरा नम्हें जाहल खेर और आप देखरें Intellectual Indies आज हम बात करने वाले मैंगनुस एफेक्ट के बारे में मैगनुस एक बहुत ही फाड चीज है अगर उस चीज़ को डेंक से समझ ले इस चीज़ को आप लाइव के अंतर बहुत सारे जगावप ए-प अप्लाई करसकते हैं जैसे कि बॉल को स्विंग करामना जैसे कि आप गॉल्फ केल रहे है उसके अंतर बॉल को स्विंग करामना अगर फुटबॉल प्लेयर है, किस तरीके से आपको घुमा के बॉल को गॉल में फैक्टना है इस सारी की सारी जो चीजे हो रही है, ये मैगनस एफेक्ट के चक्र में हो रही है इस वीडियो के एंड के दर मैं आपको कुछ प्रैक्टिकल चीजे भी दिखाऊंगा जो अभी तक पॉसिबल हो पाई है, मैगनस एफेक्ट के चक्र में तो इस वीडियो पूरा देखना एंड तक बहुत छोटी वीडियो होगी, हो सकता है थोड़ी सी टेक्निकल हो तो यहाँ पर मैं आपको दो वीडियो दिखाऊंगा अपने एक हाइड के ओपर से बास्केट बॉल को छोड़ा है हलका सा घूमी एर के लिफ्ट के चकर में, पर अल्टिमेटली वो नीचे आके गे दिये अब क्या हुआ, यहाँ पर हमने इसको आगी की तरफ रोल करके छोड़ा यह देखिए, एक दम आगे की तरफ भागती लिफ्ट होते हुँ चलीगी तो यही चीज है मैगनस इफेक्ट तो मैगनस इफेक्ट क्या बताता है, इसके लिए मैं आपको एक चीज दिखाता हूँ मान के चलिए बॉल है, फुट बॉल है, कुछ भी है कोई भी एक ऐसी चीज है, जो कि sylendrical है या फिर एक बॉल है तो क्या है, अगर यह चीज इस direction में move कर रही है जो कि ए clockwise, अगर ए clockwise move कर रही है और हवा भी इस direction में चल रही है तो क्या होगा, यह चीज dip हो जाएगी अचाना की नीचे की तरफ गिर जाएगी और अगर यह चीज पीछे की तरफ है anti clock wise चल रही है और हवा भी इस direction में चल रही है तो क्या होगा यह चीज ऊपर की तरफ lift हो जाएगी basically क्या होगा जब मैं इस चीज को पीछे की तरफ से थैकूँगा तो यह चीज जादा time travel करेगी air के अंदर इसके अंदर कम करेगी तो अगर आप cricket खेल रहे है तो आप क्या करेगी अगर इस ball को आगी तरफ रोल करके फेकेगे तो क्या होगा बाल अचानक मीचे की तरफ dip हो जाएगी जैसे spinners करते हैं टॉप swing के अंदर और अगर आप बाल को पीछे की तरफ घुमा के छोड़ेगे तो क्या होगा बाल जादा time हवा में travel करेगी जैसे कि मांके चली यह बाल है अब बाल यह घूम रही है इसके अंदर हवा एक direction के उपर जा रही है पर यहाँ पे जो नीचे की side पे है महाँ पे opposite direction पे जा रही है basically ball की जो movement है वो हवा को एक direction में टकेल रही है जिक्षा चक्कर में ball दूसरी direction की तरफ मुर जाती है थोड़ी से चीज़ है अब चाहे तो इस चीज़ को दुबार से देखिए हो क्या रहा था आप आगे पीछे करके इस वीडियो को बार बार दे सकते है तो यह ball वाली चीज़ दिखाए है वेने आपको यही है सारी की सारी Magnus Effect की कहानी action is equal to reaction तो जो हवा काटी है ball ने उसने जो force create करी है उसको balance करने के लिए according to Newton का third law ball इस direction में move करके तो अगर आप footballer है तो आपको क्या करना है मुझे ball को swing कराना है एक तुम ऐसे गुमा के अंदर goal के अंदर उसाना है तो मैं क्या करूँगा मैं अपनी ball की direction इस direction में रख लूँगा तो क्या होगा ball ऐसे जाएगी ऐसे जाएगी और ऐसे अंदर को dip कर जाएगी अब मुझे अपनी ball को इदर को घुमाना है तो मैं क्या करूँगा ball को इस direction में turn करा के बैख हुआ ball जाएगी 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 भट basically आपको ball को जिस direction में dip कराना है आपको उस direction में ball को move करना है अगर मैं आगे की तरफ move करा रहा हूँ तो ball नीचे की तरफ dip हो रही है अगर मैं ball को पीछे की तरफ move करा रहा हूँ तो पीछे की तरफ dip हो रही है अगर मैं ball को इस direction में करा रहा हूँ तो इधर को dip हो रही है इस direction में करा रहा हूँ तो इधर को dip हो रही है सीम होती है, स्विंग होती है, तो रॉफ वाली साइट पर ही गुमती है, मैं अब मैं आपको दिखाता हूँ, उसकी प्रेटिकल एप्लिकेशन, किस तरीके से यह चीज हो रही है, स्पोर्ट्स के इलाबा, जैसी कि यह शिप है, इसके वपार रॉटर लगारख रहे है, अब जिस दिर्ख्शन के अदर मूफ कर रही है, उसकी प्रपंडिकुलर थ्रस्ट क्रीट होने वाला है, मतलब अगर मैं इसको इस डिरेक्शन में को होंगा तो ये शिप को आगे बढ़ाने में help करेगी अगर मैं इस चीज प्लेइंग की उपर लगा दूं तो क्या होगा तो ये वीडियो है इस शिप बन की कि भाई कम डीजल लग रहा है एफिशेंसी बढ़गी बेसिकली शिप की तो ठीक दोस्तों यही थी मैगनोस एफेट की कहानी आशा करता हूं को सब्सक्राइब में आया होगा और कोई देखके निचे कमेंट में मुझसे पूछिए और आप मुझे सजेस्ट कीजिए क्या क्या टॉपिक्स होने चाहिए हमारे अब नीचे कमेंट में बताइए कि भाई अगले वेंसे या अगले थर्सदे अब कौन से दिन के ओपर कौन से टॉपिक चाहते है तो जिसका टॉपिक अच्छा लागेगा उसके ओपर वीडियो बनेगी बेसिकली हमारा मंडे वाल वही बुक है फ्राइडे रेंडम आएगा देखो आप चाहो तो सजेस्स कर सकते हैं जैसे मेरा दिल करता है मैं वह चीज़ दाल देता हूं फ्राइडे के अंदर सेंटे संडे भी जैसे आप बताएं संडे को तो भाई मैं अपनी मंद की बात करूं तो वह दिमाग से आती ह अब जो मुझे दिखाई देता है कि गलात हो रहा है उसके पर वीडियो बन जाती है तो ठीके दोस्तों बाई गुड़नाइट शबा गयर खुदा आफिस और प्लीज भाई नीचे कमेंट में मुझे टॉपिक्स चाहिए बहुत सारे टॉपिक्स होने चाहिए झाल